An electronics warehouse ships televisions and DVD players in certain combinations to retailers throughout the country अब एक electronic warehouse पूरे country में सारे retailers को television और DVD players supply करता था televisions बेशता था और DVD players ये दोनों supply करता था The weight of 3 television and 5 DVD players is 62.5 kg अब 3 television का और 5 DVD players का weight है 62.5 kg और 3 television और 2 DVD players का weight है 52 kg तीन television यहाँ पे 3 television और 2 DVD players ये अच्छी आदात है जो जो important points मुझे दिख रहे हैं इस question में उसको मैं underline कर देता हूँ Create a system of equations that represent this situation अब इस situation को हमें mathematical equations के through represent करना है Then solve it to find out how much each television and DVD player weighs और फिर उसको solve करके बताना है कि एक television और एक DVD player का weight आखिर कितना होगा तो भई जो चीज हम करते आए हैं जो चीज इस question में हमसे पूछा जा रहा है उससे हम अपना variable मान लेते हैं क्योंकि इसके value तो हमें पता ही नहीं है तो हमसे पूछा जा रहा है कि एक television और एक DVD player का weight क्या होगा तो let let weight of weight of one television एक television का जो weight है वो हम x kg समान लेते हैं और एक DVD player का जो weight है weight of one DVD player एक DVD player का weight हम कुछ y kg समान लेते हैं अब पूरे question को जहां से इसका actual question शुरू हो रहा है इस स्वाले line से हम पूरे question को दुबारा पढ़ते हैं और x और y के terms में इसको interpret करने का इसको समझने की कोशिश करते हैं तो एक television का weight हो गया x kg एक DVD player का weight हो गया y kg यहाँ पे मुझे 3 television और 5 DVD player का weight दिया है यानि कि मैं कह सकता हूँ कि जो मेरा पहला यहाँ पे जो मेरा पहला यहाँ पे equation मनेगा 3 television का weight हो जाएगा 3 x kg क्योंकि एक का weight x kg तो यह हो जाएगा 3 x kg इसमें अगर मैं जोड़ दूँँगा 5 DVD player का weight यानि कि 5 y kg तो इसकी value यहाँ पे 62.5 kg दे दी गई है 62.5 kg यहोगे मेरे पहले equation दूसरी equation बन जाएगी जो मझे यहाँ पे दिया हुआ है कि 3 television और 2 DVD player का weight है 52 kg यानि कि 3 x 3 x 3 x 6 plus 2 DVD player का weight यानि कि 2 x y इसकी value यहाँ पे 52 kg ती हुई है बस पहला काम हमने कर दिया इस पूरे situation को हमने 2 mathematical equations में यहाँ पे represent कर दिया है बस इसको अब हमें solve करके x और y की values बतानी है तो पहले मैं तो चाहूँगा कि आप इस वीडियो को pause कर दे और इसे खुद से एक बार solve करके x और y की value बता दे चलिए अब हम इसे मिल के solve करते हैं अब इसे हम किसी भी method से solve कर सकते हैं substitution, elimination, cross multiplication, graphical लेकिन जब मैं इन equations को यहां ध्यान से देखूँगा तो फिर यहां मुझे दिख रहा है 3x और यहां भी दिख रहा है 3x यानि क्या कि मुझे लग रहा है कि अगर मैं इन दोनों equations को subtract कर दूँ यानि कि अगर मैं कर दूँ equation 1 equation 1 minus equation 2 तो यह 3x और 3x तो आपस में कट जाएंगे और फिर सिफ मेरे पास एक variable बचेगा y जिसकी value में निकाल लूँगा तो चली यह काम किया जाए जब मैं उपर वाले में से इस नीचे वाले पूरे equation को subtract करूँगा तो 3x minus 3x आपस में cancel 5y minus 2y यह मुझे दे देंगे 5 minus 2 यानि कि 3y equal to 62.5 minus 52 यह मुझे दे देगा 0.5 2 में से 2 चला जाएगा 0 6 में से 5 गया 1 10.5 अब मैं y के value यहां से निकालने के लिए मैं दोनों side 3 से divide कर देता हूँ यानि कि इधर भी divided by 3 इधर भी divided by 3 तो उपर नीचे मैं 3 से divide करूँगा तो यह हो जाएगा 1 इधर मेरे पास से 10.5 तो इसको मैं लिख सकता हूँ 105 upon 10 times 1 upon 1 upon 3 मैंने 10.5 को 105 upon 10 लिख दिया अब उपर नीचे मैं 3 से divide कर देता हूँ तो यह हो जाएगा 3 on the 3 3 3s are 9 और 1 5 3 5s are 15 35 upon 10 यानि की 3.5 यानि की यहां से y की value आ गई 3.5 के बराबर यानि की एक DVD player का जो weight है वो 3.5 kgs के बराबर आ जाएगा और एक बार y निकल गया तो x की value तो निकाल ली सकते हैं इन में से किसी भी equation में आप y की value डाल दीजे और x की value पता कर लीजे तो चलिए हम इसमें से मान लीजे पहली वाल equation ही ले ले लेते हैं तो यहां पर इसको अगर मैं देखूँ तो 3 times x plus 5 times y 5 times 5 times y y की value मैं डाल देता हूँ 3.5 equal to 62.5 हो गई तो यह हमें यहां पर दे देगा यह finally हमें दे देगा 3x plus 5 times 3.5 होगा इसको मैं यहां पे solve करूँ तो यह हो जाएगा 5 times 35 upon 10 3.5 को मैंने लिख दिया 35 by 10 उपर नीचे मैं 5 से divide कर देता हूँ यहो जाएगा 1 यहो जाएगा 5 2s are 10 तो 35 upon 2 यानि की इसकी value आजाएगी 17.5 के बराबर तो वो मैं यहां लिख देता हूँ और इधर है हमारे पास 62.5 अब दोनों साइड में 17.5 अगर subtract कर दूँ तो देखते हैं कि हमारे पास क्या बचता है 17.5 तो finally यह और यह आपस में कट जाएगे इन दोनों को में subtract करूँगा तो यह हो जाएगा 0 12 में से 7 गया यह हो जाएगा 5 इधर बचेगा 5 5 में से 1 चला जाएगा 4 45 और इधर तो मेरे पास 3X है ही और यह आपस में बराबर है अब दोनों साइड हम क्या करते हैं दोनों साइड यहां पर हम 3 से डिवाइड कर देते हैं तो फाइनली मेरे पास आजाएगा X इकुल्स टू 45 अपॉन 3 यानि की 3 उन्जा 3 और यहां आजाएगा 15 क्योंकि 15 थी जा 45 होता है तो 15 यानि की एक टेलिविजिन का वेट हमें मिल गया 15 kg 15 kg X की वैलू यहां पर आगई 15 kg के बराबर और Y की वैलू यहां पर आगई जो हमने कैलकुलेट की 3 3.5 kg